बुलाइए ना उनको। हाँ। कौन सा चैनल नहीं दिख रहा है? हम्म? मैं आ जाता हूँ। उनके साथ वो बोर्ड ले
आ, सबसे पहले तो धन्यवाद ईटीवी का जो इसको कवर कर रहे हैं। और जहाँ तक जहाज़ को लाने की बात है तो जहाज़ को ऐसी कोई डिफ़िकल्टी नहीं आई है। आ, पानी क्योंकि इस जहाज़ को जो चाहिए होता है, जो चैनल 45 मीटर चौड़ी चैनल चाहिए और 1.5 मीटर पानी चाहिए, तो उसके लिए नदी में पर्याप्त पानी है। हालांकि ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि गंगा काफ़ी सूख जाती है, लेकिन गंगा में डीप पूल्स हैं ज़्यादातर। यदि हम इस टोटल पैसेज को देखें तो ये 1200 किलोमीटर का पैसेज था। इस 1200 किलोमीटर में करीब यदि सब ऐड किया जाए तो 10 किलोमीटर से ज़्यादा पैच लंबाई नहीं होगी जिसमें थोड़ा बहुत कम पानी है। नहीं तो पूरी गंगा में कहीं कहीं तो ऐसे पैचेस हैं जो 30 किलोमीटर लॉन्ग हैं और 10 मीटर से ज़्यादा पानी है। कहीं कहीं जैसे मैं गहमर में है, वहाँ 25 मीटर पानी है। यदि देखें जमानिया के ऊपर में चोचकपुर तक, उसमें 10.5 मीटर प्लस पानी है। और इधर से बलुआ से लेके वाराणसी तक पाँच से आठ मीटर तक पानी है। तो इसलिए पानी की तो बहुत मात्रा है गंगा में, पानी की कमी नहीं है। और ज़रूरत है उसको इकट्ठा करने की और उस चैनल, उसको चैनलाइज़ करने की। वो प्रोसेस ऑलरेडी हमारा वर्ल्ड बैंक की सहायता से वो चल रहा है और वो हो जाएगा। तो अभी इसके बाद मतलब स्लोली स्लोली क्या होना है कि बाढ़ तक ये तीन मीटर का पानी रहेगा 45 मीटर चैनल में, और बाढ़ के बाद बाढ़ से गाजीपुर तक 2.5 मीटर पानी रहेगा और गाजीपुर से वाराणसी तक 2.2 मीटर पानी रहेगा। तो उसमें इसके बाद बड़े जहाज़ भी आ पाएंगे। जैसे अभी इसमें तो 16 कंटेनर थे, तो हम 100 कंटेनर तक का जहाज़ जल्द ही ला पाएंगे इस चैनल में।
तो फिलहाल गंगा में उतारने के लिए अलग तरीके के जहाज भी डिज़ाइन किए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये कोशिश वाराणसी को एक वर्ल्ड प्लेटफॉर्म दे रही है। अर्णिमा द्विवेदी, ईटीवी वाराणसी।